हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्लास टेंथ की सभी बुक्स देखेंगे, उनका प्राइस देखेंगे और syllabus क्या है वो भी देखेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले इंग्लिश की बात करते हैं। आपकी इंग्लिश की दो बुक्स हैं। फर्स्ट बुक है आपकी फुटप्रिंट्स विदाउट फीट। इसका प्राइस देख लेते हैं क्या है। इसका प्राइस है फोर्टी रुपीज़। और अब syllabus देखते हैं आपके कितने लेसन हैं इसमें। इसके लेसन हैं आपके टेन लेसन हैं इसमें, ठीक है। तो इसकी ये थी आपकी इंग्लिश की first book footprints without feet. और ये सेकंड बुक है फर्स्ट फ्लाइट के नाम से, ठीक है। इसमें देखते हैं इसका प्राइस क्या है। और इसका प्राइस है, ये एनसीईआरटी की बुक्स हैं सभी, प्राइस है इसका एटी रुपीज़। और इसका syllabus देखते हैं आपने कितने चैप्टर पढ़ोगे आप इसमें। इसके चैप्टर हैं हमारे पास टेन चैप्टर हैं आपके पास इसमें, ठीक है। ये इसके चैप्टर्स हैं। उसके बाद बात करते हैं हम हिंदी की बुक्स। हिंदी की भी आपकी दो बुक्स हैं, एक कृतिका, ठीक है, कृतिका भाग टू, और दूसरी है क्षितिज भाग टू। तो कृतिका में देखते हैं, कृतिका का प्राइस देख लेते हैं पहले कितना है, थर्टी फाइव रुपीज़। और आपका syllabus देखते हैं कितना आएगा इसमें से। syllabus है इसमें आपके पांच चैप्टर्स हैं, ठीक है। उसके बाद सेकंड जो बुक है आपकी हिंदी की क्षितिज भाग टू, इसका प्राइस देखते हैं। इसका प्राइस है सेवेंटी रुपीज़। और इसका syllabus देख लेते हैं क्या पढ़ोगे आप। syllabus में आपके पास काव्यखंड है इसमें, ठीक है। एक से लेके इसमें चैप्टर हैं आपके थर्टीन चैप्टर हैं, नहीं थर्टीन नहीं, हमारे चैप्टर हैं सेवनटीन चैप्टर हैं, ठीक है। ये इसका syllabus है, सेवनटीन चैप्टर है। इसमें काव्य खंड है और गद्य खंड है, ठीक है। ये हो गया आपका हिंदी का syllabus. उसके बाद नेक्स्ट बुक है हमारे पास, नेक्स्ट बुक है साइंस की, ठीक। साइंस में देख लेते हैं क्या आपका syllabus है, क्या इसका प्राइस है बुक का। साइंस के बुक का प्राइस है वन नाइन्टी रुपीज़। और इसका syllabus देखते हैं हम कितने चैप्टर आप करोगे। इसका syllabus है हमारे पास आपके आएंगे इसमें से सिक्सटीन चैप्टर हैं, ठीक है। कितने चैप्टर हैं साइंस में? सिक्सटीन चैप्टर हैं। अब बात करते हैं मैथ की। मैथ का देख लेते हैं। ये मैथ की बुक है आपकी क्लास टेन की। और इसका प्राइस देखते हैं पहले। इसका प्राइस है वन सिक्सटी रुपीज़। और आप चैप्टर, चैप्टर कितने हैं इसमें? इसमें चैप्टर हैं वन टू थ्री फोर और ये five six seven eight fourteen और ये फिफ्टीन, फिफ्टीन चैप्टर हैं आपके इसमें क्लास टेंथ में।
और जो लास्ट बुक्स हैं आपकी, वो है एसएसटी की बुक है आपकी सोशल साइंस की। तो सोशल साइंस में आपकी चार बुक्स होंगी। ये इकोनॉमिक्स की बुक है, इसका देख लेते हैं पहले। इकोनॉमिक्स की जो आपकी बुक है वो है सेवेंटी फाइव रुपीज़ की। और इसके चैप्टर देख लेते हैं कितने चैप्टर आएंगे इसमें। चैप्टर आप इसमें आपके चैप्टर आएंगे, इसके फाइव चैप्टर आएंगे, ठीक है। ये थी इकोनॉमिक्स की बुक आपकी। फिर उसके बाद है जियोग्राफी, ठीक है, ये जियोग्राफी है, जियोग्राफी की बुक है। अब इसका प्राइस देखते हैं और इसके प्राइस है इसका सेवेंटी फाइव रुपीज़। और चैप्टर कितने हैं वो देख लेते हैं। चैप्टर हैं इसमें आपके सेवन चैप्टर हैं, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास हिस्ट्री की बुक है क्लास टेन की, ये हिस्ट्री की बुक है। हम देखते हैं इसका प्राइस। इसका प्राइस है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़। और इसका देखते हैं चैप्टर आप इसमें कौन कौन से पढ़ोगे। चैप्टर हैं इसमें, ये सेक्शंस में दे रखा है, यानी कि chapter one two three four और ये चैप्टर फाइव सेक्शन थ्री में, ठीक है। तो इसमें टोटल कितने चैप्टर्स हैं, फाइव चैप्टर्स हैं आपके पास। और लास्ट बुक है आपकी, ये आपकी पॉलिटिकल साइंस की बुक है। इसका प्राइस है नाइन्टी रुपीज़। और इसका चैप्टर देख लेते हैं, चैप्टर कितने हैं इसमें। Chapter one two three four five six seven eight, इसमें कुल टोटल एट चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो ये थे आपकी क्लास टेंथ की बुक्स। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।